सवाल को इस सवाल को आप समझें, कि जिनके बच्चे सहागत दे रहे हैं, जिनके पिताजी खेतों में मर रहे हैं, यह दोनों चिसान से लेकर जवान तक आज प्रधान मंत्री नरंद्र मोदी के खिलाब बनारुससे चुनाव लगने जा रहे हैं बियेसेट का वो जवान टेज बहादूर यानव बनारस से चुनावलर रहा है और 111 पिसान बनारस से चुनावलर रहा है यह इनकी हकिकत है और अमित साह आकरके रास्त्र कभी की इस धर्ती पर हमको रास्त्रवाद का पाठ पढ़ाने के लिए आये थे एक बात मैं आप से पूछना चाहता हूँ यह कहते हैं तुप्डे안 तुप्डे गैंग कौन करता है तुप्राटुप्रा तुप्रा इस देश को अपने दिल पर हात रखिएगा और एक बार सोचिएगा कि किसने इस देश को टुपरा-टुपरा करने का प्लान बना रखा है आप ज़रा उसके बारे में समझेगे चुना हो रहा है एक सचंद हैंड मिनिस्टर हमारे पास चुनाओ लगने के लिए आए हैं सचंद हैंड नाना लेकर हैं और वो second hand minister, उनकी सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि आप उनका social media profile जाकर के चेप कर लीजिए. उनकी ministry क्या कर रही है? इसके बारे में आपको कोई जानकारी नहीं मिलेगी. जिस बात पर लोगों को पाकिस्तान भेजा जाएगा, इस बात की पुरी जानकारी आपको मिले तो जब हमने ये सवाल पूछा कि आप कहा के मंत्री हैं? आप देश के मंत्री हैं, हिंदूस्तान के मंत्री हैं, कि पाकिस्तान के मंत्री हैं कि इनराज बाबु जराब ये हमको समझाती चीए. आप बात-बात कर कहते हैं, इन्होंने कहा कि जो मोतीची की रैली में नहीं ज पहले कहल खीन कि कुछ भी हो जाए हम नवादा से ही चुनाव लड़ेगे नवादा से यदि नहीं लग ने दिया जाएगा तो हम राजनीती से सन्यास ले लेगे सन्यास तो वह नहीं ले वेगु सणाए के लोग इनपी तारी कौन को सन्यास देगा दीजेगा तीजेगा याँ लगी ते भड़ा लागए थी नजोयद पिचेल ने थी वेगु सराग धर्ति चीखेए वेगु सराग धर्ति और पिछला पांच साल में लगातार इस सरकार ने बेवसराय की मिट्टी को अकुमानित करने का काम किया है इस बात को आप हमको सोच करके बताईए कि किस मुह से इन्होंने इस मिट्टी के लाल को गबदार कहने का काम किया इस बात को आप सोच करके बताईए छोड़ दीजिए हो सकता है कि आपको मेरी बात पर भरोसा नहीं हो मन लेते हैं एक बात की लेकिन एक बात बताईए खुद पर भरोसा है कि नहीं है अपने दिल पर हाथ रख करके बताईए आपका दिल कहता है कि बेगुसराय में गर्दार पैदा हो जबता है सोच के बताईए यह किस मुह से आकर के बेवु सराय में कहते हैं कि नमूना है ए साहाब हम तो नमूना नहीं है लेकिन आपको देख करके लगता है कि आप घोड़से का नमूना है और मैं आपको कह देना चाहता हूँ कि यह धर्ती रॉक्टर बाबा साहब भीम्रा अंबेदकर की धर्ती है यह धर्ती सहीद आजम भगत सिंग की धर्ती है यह धर्ती महात्मा गांधी की धर्ती है यह धर्ती वेवु सराय एक से एक सहीदों की धर्ती है इसलिए अगर आप हमारा नमूना देखना चाहते हैं तो परधान मंत्री से ज़रा कान में पूछ दिजिएगा और बताइए कर्णिया याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है नमूना तो हमने आपको दिखाया है कि जितना जोड लगाना है लगा लीजिए अपने लुटेरे दोस्तों को बुला लीजिए खरीद लीजिए उनके दम पर अपने मीडिया चैनलों को लेकिन हम आपको बताएंगे कि कॉर्परेट से पावर से चादा पावर्फुल इस देश में विपल्स पावर होता है यह बात आपको एक बुड़े सपने के तरह याद आएगी और आपको एक बुड़े सपने की तरह याद आ रहा है इसी लिए आप अपनी पूरी टाकत लगा दिए हैं एक मिनिस्टर सहाब को चुनाव लरने के लिए भिजे हैं मंत्री जी करते हैं नहीं विभुसरा नहीं जाएगे हैं। हम इत साथ बोले कि आप हमारे बहुत अच्छे मित्र हैं। आप बस किसी तरह से हिंदू मुसल्मान करके, समसान कभरिस्तान करके विभुसरा ऐसे चुनाव जीत करके आजाएए। हम आपको कुछ ना कुछ पकड़ा देंगे। जो इस देश में चाप लूसी के तुकड़े पे पलते हैं, वही इस देश में मजदूर और किसानों के लगने वाले लोगों को तुकड़ा तुकड़ा कहते हैं। और ये जो चाप लूसी के तुकड़े पे पलने वाले लोग हैं, इस देश को जो लूटने वाले पूंजी पती हैं, उनके तुकड़ों पे जो पलने वाले लोग हैं, इस देश में किसानों, जवानों और इस देश के आम आवाम महनत कस्ती जो आवाज है उसको दबाना च कहते हैं कि आप कितना भी जोर लगा लीजिए आप तकत मचाइजcled लेकिन बेगु सराइए के लोग अपना सच जानते हैं पेगू सराइ के राश्ट कभी पैबा करती है राश्ट द्रोही नहीं पैदा करता है और रही बात मुकदमे की तो ऐ साहब एक क्या एक वजार अब तक जेल में चना रहे गा आप से नहीं लगता है आप कूरी कुशिश कर लीजिए इस बात से फर्क नहीं पड़ता है आपको जितना हमको गद्डार कहना है कह लीजिए क्योंकि हम यह जानते हैं कि सच को कोई बदल नहीं सकता बदल सकता क्या है अच्छे एचिदी आपसी बेंग के सामने हम ख़र हो एक कह यह इस बी आई चीकेज इस बी इस बी आई इस बी आई सब्सक्राइब करना बंद कीजिए सबूत बेस कीजिए और हम जानते हैं कि आप अपना सबूत मिटाने में माहिड हैं लेकिन हम अपना कोई सबूत नहीं मिटा रहे हैं क्योंकि हमारा सबूत देश को तोरने के लिए नहीं देश को जोरने के लिए है इस बात को याद रखिएगा जो लोग इस देश में चुनाओ के वक्त हिंदू और मुसल्मान कर रहे हैं जो लोग चुनाव के बक्त में समसान और कबरिस्तान कर रहे हैं, जो लोग चुनाव के बक्त में मंदिर और मस्जित कर रहे हैं, दरसल वो देश तोरने का काम कर रहे हैं, और हमको एक बात कह देते हैं, कि इस धरती को अगर किसी चीज ने बचाई है, तो वो है इस देश की गंगा जमनी तहजीव और गंगा जमनी तहजीव यह होता है कि जब हम बुत्रू रहे हैं तो हम आभीड़ा लोग नारा लग ले रहे हैं भारतमा के चार सिपाही हिद्व मुस्लिम से खीशारे हैं हम इन नारों को सुन करके भरे होए हैं और जितना छोटा दिमाग है उतने छोटे दिमाग से ही यह समझने की कोशिश करते थे कि इस देश की क्या खास बात है रमजान जब आप बोलेंगे तो राम का नाम आता है और दिवाली जब आप बोलेंगे तो अली का नाम आता है यह इस देश की खासियत है कि एक मुसल्मान का लिखा हुआ गाना हिंदूों के मंदिरों में बसता है ये इस देश की खासियत है कि आप इलाकों में घून करके देख लीजिए आप कई बार हिंदू और मुसल्मान में फर्क नहीं कर पाएंगे जो लोग हिंदू और मुसल्मान में फर्क कर रहे हैं, जो लोग राम्मान और दलित में फर्क कर रहे हैं, उनसे मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ, अगर इस देश में बुद्धे की राजनीती हो, अगर लोग तंत्र में लोगों के सवाल को महत्तु दिया जाए, तो सोच करके हमको बताईए, दिल पर हाथ रख करके आप हमको बताईए, कि अच्छा इन्वस्टी अधी बेगु सराय में बनेगा, बर यह अगर विसकी ज्यादा बनता है, तो खाली बागने पढ़ते के दलितों पढ़ते हैं, खाली दलिते पढ़ते के भुम्यारों पढ़ते हैं खाली हिंदुर पढ़ते हैं मुसल्मानों पढ़ताई, अխर यहां अस्पताल बनते तव सब नहीं घंगें, सब कहनेर अगने ।कनदारक पास जात शोड़ समान लें ला इपुष्क समान नहीं देई, च्वाग नहीं हिंदू होतु नहीं देगे। इपुष्क नहीं देऊ, पुष्क मुसलमान होतु नहीं देगे। अचा तो मुहमधीजी के जे के मुठा निकाल ला खी धान, उकर आएक देन उथाक फेक लो, रोडंब पर… देखो को अगर आओकर जायत कुछ पूठूबे तहुं समझिये। कोई अगर कहें रूपा लेगरिक नाइन एकरा हम नाइ छूबे एकरा दलीच छुल कहें। कोई कहें ने ने तो मुसल्मान कहां तो सहीला हैं। मीट जे काते हैं। उहें तुहजर यान नोट लेच्छा हैं। अखुला कैक उहें हाँ चुदै छे। अफेर जेखोन सुनो सुनांबत वेच्छे। कागज कुन रूपा छी है। अफेर जेखोन तुजा घरवा गरवत्ती खरी देयाला है। तुहें देभ हुआ हैं लेतों। ले चेह नहीं लेचे। एक बात वेरा स्वेच के बत बहुत। रूपा घरी दने के दो हिंदू-मूसल्मान याग आवेच्छे। माल घरी रूपा घरी आवेच्छे जाए दो। चुना घरी हिन्दू मॉसल्मान है जब जाः मसीन में ज़ती है तो हुज हो है ओना जाहे और हिंदू कहाँ छाय भुंदू कहा है बर्रामिन कते खाय तो अग्वोट द्वो जायत के नाम पर खोजबो विकास गोट द्वोधरम्द नाम पर खोजबो इस्कूल जायत पाइत धरम्द नाम पर खोजबो सरक्ष एक बात सोच लिजिए यह साजिस एक दिन में हमारे खिलाफ महीं रची गई है इस साजिस को बरी ध्यान से गढ़ा गया है बुना गया है और इस ट्रैप में हम इस तरीके से फस गये हैं कि एक बार सिखाया गया पंची को कि सिकारी आएगा दाना डालेगा भूल से उसमें फसना नहीं सिकारी आया भी दाना भी डाला पंची पोल भी रहे थे सिकारी आएगा दाना डालेगा भूल से इसमें फसना नहीं फसने के नहीं फसने के हमको मालूम है कब यह बेगो सराई जिला है आएगा नहीं बालेगा